अभी मैं आई हूँ लिवीव चॉकलेट फैक्टरी यहाँ पर हैंड मेट चॉकलेट बनता है नीचे बहुत सारा मशीन लगा रखा उसे खुद बनाते हैं और सेल करते हैं तो अभी पास में ही था मैं जहां रह रही हूँ पास में ही है तो आई हूँ अभी जस्ट में और हां में फिस्ट के शेप में इधर लाइन के शेप में और भी बहुत तारे शेप में चॉकलेट बनाया गया है यहाँ पर देखो यह देखो रपी एधर टेडी टैप का बना रखा है इधर मैं आपको दिख रही हो हमारीज़ आप यहाँ देख सकते हूँ अलग-अलग यहां पर शेप देते हैं चॉकलेट का और भी आगे बहुत कुछ है में आपको दिखाती हूँ यहां पर मिल्क चॉकलेट मिल्क चॉकलेट का फैक्टरी है यहां पर मिल्क चॉकलेट का फैक्टरी है यहां से हमने लिया है यह होट चॉकलेट है डर्क चॉकलेट का होट तो गर्मा गर्म बहुत ही टेस्टी है अभी हम लोग आए हैं मॉल यहां का फोडम मॉल बहुत ही फेमस है तो आपने पहले पता नहीं देखा है नहीं देखा है तो मैं अभी जा रही हूं अंदर में यूँ थोड़ा घूम लेती हूं और आपको भी बैक केमरे से देखा आप लोग देखो यहां पर लोग भी इधर और अफकोर्स रहें गई यहां फोडम लिवी खा हुआ है मॉल है यहां पर बहुत ही बड़ा सा मॉल है और बाहर का व्यू भी आप थोड़ा सा देख लो यह इवनिंग टाइम है अभी तो चलो अंदर चलते हैं अंदर का भी थोड़ा सा व्यू देख लो मॉल के अंदर का और मॉल में हर जगह तो यह भी कैसा दिखाऊंगी तो चलो थोड़ा बहुत कहीं कहीं का व्यू आपको देती रहोंगी तब तक मैं थोड़ा सा घूम लेती हूं तो आज मैं लीची लाई हूं, यह देखो इतने टाइम बाद आज मैं लीची खाने वाली हूं इंडिया से जब से आई हूं तब से एक लाद भी लीची नहीं खाया तीन चार साल तो हो गया है तो यहां लीची मुझे मिला तो आज मैं लाई हूं और खाऊंगे बहुत ही मीठा है के वरीओं बाक तो चैनली वर्ट श्यों आपने नंचना कैसे हो आप लोग मैं बहुत अची हूं और अभी मैं आई हूं पोतो की पैलेस यहां पर आर्ट सेन कल्चर योगिरा का म्यूजियम है तो वह मैं आपको भी दिखाऊंगी बहुत ही प्यारा है लिवीर में यह तो आपको मैं बैक केमरे से बाहर का व्यू देती हूं फिर अंदर चलते हैं फिर बाते करते हैं अब यहां से एंटर करेंगे एंटरांस है यह देखो तो इसको मैं उपन करती हूं चलो आप दी हमारे साथ यहां पर तो कोई गाट बगिरा रहते हैं जो की टिकेट बगिरा देते हो भी है नहीं so friends मैं अभी आई हूं साइंटिस्ट हाउस में यह साइंटिस्ट पास है यहां का और इतना प्यारा इतना खुबसूरत है मैं कैसे लाइक नजदीक से ज़्यादा क्याप्चर नहीं हो पादा दूर से अच्छे से दिखता है ना बहुत ही सुन्दर है यहाँ पर बहुत बड़ा बड़ा रूम और डूपलेट्स घर बहुत ही प्यारा है मैं अभी आपको बैक केमरा से दिखा थी बहुत सुन्दर लग रहा है चलो आपको यह रूम दिख रहा है मुझे पदा रही मैं कैसे आपको दिखा हूं ताकी थोड़ा ज्यादा अच्छे से दिखे यह जूम करके नहीं लाइक मैं उनका घर है यह और इधर मिरर देखो कितना बड़ा सुन्दर सा लगा हुआ है और इस मेरर में मैं आपको सामने दिख रही हूं चलो और आगे दिखाते हैं बहुत सारा रूम है बना हुआ है और इतना ब्रहा है इधर भी कुछ है तोड़ा कम लाइट है ओ इतना शारा है इधर भी कुछ है पता नहीं ऐसे ही बहुत सारा लूम सब है यह देखो बीच का कॉमन एरिया कितना प्यारा है बीच से स्टेरकेस गया है उपर के लिए डूपलक्स घर है और पुरा उडेन बना हुआ है पुरा देख सकते हूँ इसका स्ट्रक्चर कितना प्यारा है और सब उडेन है उडेन नहीं पूरा हाऊस इस दिख रहा है मुझे लेकिन बहुत ही सुन्दर दिख रहा है यह देखो और यहां बीच में उपर जूमर लगा हुआ है सो गाई जब मैं ऊपर चलती हूँ यह देखो पूरा स्टेर के जेरिया है मैं थोड़ा सापको दिखा रही हूँ फिर चलती हूँ तो अब मैं ऊपर चल रही हूँ इस्टेर्स पर और आगे बढ़ते हैं और चलो थोड़ा बहुत आपके साथ भी शेयर करते हैं उपर का मैं दिखाऊंगे आपको थड़ा बहुत ही दिखा पा रहे हूं क्योंकि बहुत रूम है आप खुद भी कन्फ्यूज हो जाओगे और बूर भी हो जाओगे तो इसलिए मैं थोड़ा बहुत आपको व्यूदे दोती हूं और इधर एक कॉमन है क्या दिख रहे हैं सायद मीटिंग में गेरा के लिए यहां पहले हुआ करता होगा बीच में टेबल है सो गाईज अब मैं उपर वाले फ्लोर से नीचे आ रही हूँ विकॉज मैंने थोड़ा बहुत आपके शेयर किया है सब कुछ वीडियो मैं दिखाओंगे तो फिर काफी बड़ा हो जाता है इसलिए कुछ आपके साथ भी शेयर करा काफी प्यारा बहुत ही खुबसूरत सा है साइंटिस्ट हाउस है